दोस्तों नमस्कार, tv1india के खास बुलेटिन Khabar Din Bhar में आपका बहुत बहुत स्वागत है। बंगाल और उड़ीसा के तटीय क्षेत्रों में तबाही मचा रहे यास तूफान को लेकर आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उच्चाधिकारियों के साथ बैठक की और दोनों राज्यों में हुए नुकसान की समीक्षा की। असल में यास चक्रवाती तूफान का सबसे ज्यादा असर ओडिशा और पश्चिम बंगाल में देखा गया है। इससे प्रभावित लोगों की मदद और हालात जानने के लिए पीएम नरेंद्र मोदी ने दोनों राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ बैठक की। पीएम ने मुख्यमंत्री नवीन पटनायक, केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान और प्रताप सारंगी के साथ उड़ीसा में चक्रवात के बाद की स्थिति का भी जायजा लिया और जरूरी इंतजाम करने और राहत पहुंचाने के निर्देश दिए। 13,500 करोड़ के बैंक घोटाले का आरोपी भगौड़ा मेहुल चौकसी को डोमिनिका में गिरफ्तार किया गया है। स्थानीय मीडिया के मुताबिक भगौड़ा हीरा कारोबारी मेहुल चौकसी डोमिनिका में अवैध रूप से प्रवेश करते समय हिरासत में लिया गया। फिलहाल अदालत ने उसकी रिहाई के लिए दाखिल याचिका पर सुनवाई करते हुए अगले आदेश तक कैरिबियाई द्वीपीय देश से कहीं और भेजने पर रोक लगा दी है। चौकसी के वकील विजय अग्रवाल ने याचिका दाखिल कर यह आशंका जताई है कि मेहुल को किसी और देश में ले जाने की तैयारी है ताकि उसे भारत को प्रत्यर्पण किया जा सके। इस पर सुनवाई करते हुए डोमिनिका के हाई कोर्ट ऑफ जस्टिस ने अगले आदेश तक मेहुल को कहीं भी और भेजने पर रोक लगा दी है। कोरोना का टीका लगवाने वालों को अब इनाम मिलेगा। अमेरिका के एक राज्य कैलिफोर्निया ने वैक्सीनेशन के लिए प्रेरित करने 11 करोड़ पैंसठ लाख डॉलर के इनाम की घोषणा की है। असल में अगले महीने जून से सबसे अधिक आबादी वाला राज्य कैलिफोर्निया पूरी तरह अनलॉक होने वाला है। सरकार चाहती है कि उससे पहले वैक्सीन देकर सभी नागरिकों को सुरक्षित किया जा सके। अनुमान है कि कैलिफोर्निया के 12 साल या उससे अधिक आयु के करीब 1.2 करोड़ निवासियों को अभी तक वैक्सीन नहीं लगी है, जो संक्रमण के शिकार हो सकते हैं। इसीलिए गवर्नर गैविन न्यूसम ने कोविड वैक्सीन लगाने के लिए इस इनाम की घोषणा की है। कैलिफोर्निया में अब तक 63% लोगों को टीका लग चुका है। सुप्रीम कोर्ट में कोविड 19 मामलों में वृद्धि के मद्देनजर 12वीं की बोर्ड परीक्षा रद्द करने का निर्देश देने के लिए एक याचिका दाखिल की गई है। आज इस मामले को दो जजों की खंडपीठ के सामने पेश किया गया। इस पर सुनवाई करते हुए न्यायमूर्ति ए एम खानविलकर और न्यायमूर्ति दिनेश माहेश्वरी ने याचिकाकर्ता ममता शर्मा से पूछा कि क्या उन्होंने केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड सीबीएसई का प्रतिनिधित्व कर रहे वकील को याचिका की कोई प्रति दी है या नहीं। याचिकाकर्ता ने जब ना में जवाब दिया तब कोर्ट ने पिटीशन की प्रति प्रतिवादी को देने का सुझाव देते हुए सुनवाई टाल दी और 31 मई को सुनवाई की अगली तारीख दे दी। बता दें कि सीबीएसई ने 12वीं बोर्ड की परीक्षाओं को रद्द करने को लेकर अभी तक कोई अंतिम फैसला नहीं किया है।
पीएम मोदी ने उच्च अधिकारियों को ब्लैक फंगस की दवाई दुनिया में जहां भी मिले उसे भारत लाने का निर्देश दिया है। आज पीएम ने ब्लैक फंगस के इलाज के लिए जरूरी लिपोसोमल एम्फोटेरेसिन बी इंजेक्शन की उपलब्धता को लेकर वरिष्ठ अधिकारियों से बात की और साफ-साफ कहा कि विश्व के किसी भी देश में ये दवा मिले तो वहां से इसे तुरंत भारत लाया जाए। इसके लिए दुनिया भर में स्थित भारतीय दूतावासों से भी मदद ली जा रही है। बता दें कि कोरोना से ग्रसित मरीजों में म्यूकरमाइकोसिस के गंभीर मामले दिख रहे हैं, जिससे चिंतित पीएम ने उपचार के लिए हर जरूरी औषधियों का इंतजाम करने पर जोर दिया है। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल पर तिरंगे के अपमान का आरोप लगा है। केंद्रीय मंत्री प्रहलाद पटेल ने गवर्नर अनिल बैजल और सीएम केजरीवाल को चिट्ठी लिखकर तिरंगे के अपमान पर आपत्ति जताई है। आरोप है कि एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में केजरीवाल ने राष्ट्रीय ध्वज का अपमान किया। केंद्रीय संस्कृति व पर्यटन मंत्री प्रहलाद पटेल ने कहा कि अरविंद केजरीवाल की प्रेस कॉन्फ्रेंस में दो तिरंगों को ऐसे लगाया जाता है जिसमें लगता है कि ध्वज पर हरी पट्टियां बढ़ाई गई हैं। पटेल की दलील है कि केजरीवाल ने तिरंगे की संवैधानिक मर्यादा का हनन किया है। दिल्ली पुलिस ने टूल किट मामले में चल रही जांच पर ट्विटर के बयान को पूरी तरह झूठा, कानूनी जांच में बाधा डालने और सहानुभूति बटोरने का प्रयास बताया है। असल में दिल्ली कार्यालय में छापेमारी के बाद ट्विटर ने पुलिस द्वारा डराने धमकाने की रणनीति के इस्तेमाल पर चिंता जताते हुए कहा है कि वह भारत में अपने कर्मचारियों की सुरक्षा और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के लिए संभावित खतरे के बारे में चिंतित है। दिल्ली पुलिस के पीआरओ चिन्मय विश्वाल ने इस पर जवाब देते हुए कहा है कि प्रथम दृष्टया ट्विटर के ये बयान न केवल मिथ्या है बल्कि निजी उद्यम द्वारा कानूनी जांच को बाधित करने का भी प्रयास है। सेवा की शर्तों की आड़ में ट्विटर इंक ने सच का निर्णय करने का खुद फैसला कर लिया। बता दें कि टूल किट मामले में ट्विटर की भूमिका संदिग्ध है। बॉलीवुड अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत की हत्या के मामले में नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो की टीम ने आज सुशांत के दोस्त सिद्धार्थ पिठानी को गिरफ्तार कर लिया है। यह गिरफ्तारी ड्रग्स मामले में की गई है। एनसीबी की टीम पिठानी को हैदराबाद से गिरफ्तार करके मुंबई लाई है, जहां उनसे सघन पूछताछ हो रही है। पिठानी सुशांत सिंह के करीबी दोस्त और रूममेट रह चुके हैं। सुशांत की मौत के बाद उनकी जिंदगी से जुड़े कई लोगों में पिठानी भी थे। रिपोर्ट के मुताबिक सुशांत की बॉडी को पहली बार सिद्धार्थ ने ही घर के अंदर पंखे से लटके हुए देखा था, जिसके बाद उन्होंने पुलिस और हॉस्पिटल को फोन किया था। इंडियन मेडिकल एसोसिएशन की मानहानि नोटिस के बाद योग गुरु बाबा रामदेव के वीडियो ने मामले को और भी गर्मा दिया है। असल में कल सोशल मीडिया पर अरेस्ट बाबा रामदेव हैशटैग जमकर ट्रेंड किया गया, जिसके बाद बाबा रामदेव ने बयानों का वीडियो वायरल हुआ, जिसमें वो कहते दिख रहे हैं कि किसी के बाप में दम नहीं जो बाबा रामदेव को गिरफ्तार कर सके। इस पर टीएमसी नेता महुआ मोइत्रा ने ट्वीट किया है, बाबा रामदेव को किसी का बाप भी गिरफ्तार नहीं कर सकता, क्योंकि भाई और बाप तो विपक्ष को गिरफ्तार करने में व्यस्त हैं।
असल में कोरोनिल किट पर आईएमए के बैन के बाद रामदेव ने एलोपैथी डॉक्टरों पर टिप्पणी की थी, जिस पर एसोसिएशन ने बाबा रामदेव को एक हजार करोड़ रुपए की मानहानि का नोटिस भेजते हुए कार्रवाई की मांग की है। बीजेपी विधायक और प्रवक्ता राम कदम ने आज महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे के कामकाज पर जमकर हमला बोला। राम कदम ने दावा किया कि कोरोना नियंत्रण को लेकर अपनी विफलता छुपाने अक्सर पीएम पर ठीकरा फोड़ने वाले सीएम उद्धव ने सात महीने में आधिकारिक तौर पर एक बार भी पीएमओ से कोई मदद नहीं मांगी है। राम कदम ने कहा कि उद्धव सरकार राज्य में कोरोना रोकने और मरीजों को सुविधा देने में इसीलिए फेल रही है। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री हमेशा केंद्र सरकार से मदद करने की बात कहते हैं और मीडिया के सामने अपना दुखड़ा रोते हैं, लेकिन आधिकारिक तौर पर कभी मांग नहीं करते। कोरोना की दूसरी लहर में सबसे ज्यादा प्रभावित राज्यों में शामिल महाराष्ट्र में हालात सुधरने लगे हैं। फिर भी राज्य की उद्धव ठाकरे सरकार लॉकडाउन की पाबंदियों में किसी भी तरह की ढील देने के मूड में नहीं दिख रही है। मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने आज कहा कि महाराष्ट्र में कोरोना वायरस के कारण लॉकडाउन जैसी पाबंदियों को एक जून के बाद भी बढ़ाया जाएगा। बयान के मुताबिक महाराष्ट्र में किस तरह की पाबंदी जारी रहेगी, इस पर फैसला कैबिनेट की बैठक के बाद लिया जाने वाला है। उम्मीद की जा रही है कि कैबिनेट की बैठक में चरणबद्ध तरीके से कुछ समय बाद रियायत दी जा सकती है। राज्य में लॉकडाउन जैसी पाबंदियां मध्य अप्रैल से ही लागू हैं। आज के बुलेटिन Khabar Din Bhar में मेरे साथ इतना ही। दीजिए हमें इजाजत, लेकिन Mumbai, महाराष्ट्र और देश दुनिया की ताजा तरीन खबरों के लिए देखते रहिए tv1indialive. नमस्कार।
लेटेस्ट अपडेट्स और ताजा तरीन खबरों के लिए tv1indialive को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिए।